Hello guys, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, इस वीडियो में बात करेंगे SSC CGL notification 2021 के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है कि कल यहाँ पर एसएससी का कैलेंडर लॉन्च हो चुका है और CGL का जो नोटिफिकेशन है वो आपको 23 तारीख को यानी कि 23 दिसंबर को 2021 में ही देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में हम यहाँ पर कंप्लीट जानकारी आपको देने वाले हैं CGL के सिलेबस के बारे में, एग्जाम पैटर्न क्या होगा, tier 1, tier 2, tier 3 and tier 4 में क्या यहाँ पर सिलेबस रहेगा, Selection Process क्या रहेगा, Age Limit क्या रहेगा, Salary क्या रहेगा और क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, सब कुछ आपको यहाँ पर डिटेल में बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। तो सबसे पहले यहाँ पर शुरू करते हैं SSC CGL के बारे में वीडियो और जानते हैं यहाँ पर कि CGL में कौन कौन से पोस्ट पे वैकेंसी आती है। गाइस, SSC CGL में लगभग यहाँ पर 16 पोस्ट निकाले जाते हैं, जिसमें कि असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का पोस्ट होता है, ठीक है, असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर का पोस्ट होता है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का पोस्ट होता है, असिस्टेंट का पोस्ट होता है, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स का भी पोस्ट होता है, इंस्पेक्टर का भी यहाँ पर पोस्ट होता है और असिस्टेंट इन्फोर्समेंट ऑफिसर का पोस्ट होता है, सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर और आपका जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर का भी पोस्ट होता है। एंड ऑल्सो इसमें आपका इन्वेस्टिगेटर ग्रेड 2 का भी पोस्ट होता है, ठीक है, ऑडिटर का भी पोस्ट होता है, अकाउंट जूनियर अकाउंटेंट का भी पोस्ट यहाँ पर, अकाउंटेंट जूनियर अकाउंटेंट का भी पोस्ट होता है, senior secretariat assistant and upper division clerk का भी इसमें पोस्ट निकाला जाता है। ठीक है, टैक्स असिस्टेंट और अपर डिवीजन क्लर्क का भी पोस्ट होता है। इसमें ग्रुप सी, ग्रुप बी और आपके यहाँ पर तीन ग्रुप में इसमें पोस्ट रहते हैं। Group C and group B की यहाँ पर पोस्ट निकाली जाती है, सॉरी दो ही ग्रुप का रहता है, group C and group B की इसमें पोस्ट निकाली जाती है। और सभी की Salary भी मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। इसकी क्वालिफिकेशन Age Limit के बारे में यहाँ पर बात करते हैं। अगर हम यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो जो आपका असिस्टेंट ऑफिसर का जो यहाँ पर असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर का जो यहाँ पर पोस्ट होता है उसके लिए बैचलर्स डिग्री चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से। ठीक है, बाकी जो आपका यहाँ पर इन्वेस्टिगेटर ग्रेड 2 की पोस्ट होती है उसमें बैचलर्स डिग्री चाहिए किसमें, आप देखो in subject from recognise university और institute at least 60% in mathematical at 12th standard level. ठीक है, 60% आपके यहाँ पर होने चाहिए। और में भी यहाँ पर आपका क्वालिफिकेशन दिया गया है bachelor's degree in subject with statistics as one of the subject at degree level. ठीक है, दूसरा आपका आता है असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर। इसमें आप देख सकते हो कैरेक्टराइज्ड अकाउंटेंट और कॉस्ट एंड मैनेजर अकाउंटेंट और कंपनी सेक्रेटरीट और मास्टर इन कॉमर्स।
और मास्टर इन बिजनेस स्टडी और मास्टर इन एडमिनिस्ट्रेशन फाइनेंस होना चाहिए आपका, और मास्टर इन बिजनेस इकोनॉमिक्स, ये क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप बिल्कुल असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए फॉर्म भर सकते हो। फिर आपका कंपाइलर का जो पोस्ट होता है उसमें यहाँ पर किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपका क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, जिसमें कि सब्जेक्ट में आपका यहाँ पर इकोनॉमिक्स होना चाहिए, ठीक है, स्टैटिस्टिक्स होना चाहिए और मैथ होना चाहिए, ठीक है, एज कंपलसरी और इक्विवेलेंट सब्जेक्ट, ठीक है। इसके इक्विवेलेंट जो भी सब्जेक्ट है वो कंपलसरी है। तो अगर आपके पास ये यहाँ पर सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन है तो बिल्कुल आप यहाँ पर इस फॉर्म को भर सकते हो कंपाइलर के पोस्ट पे। फिर आपका आता है बाकी सारे पोस्ट, यानी कि जो भी पोस्ट मैंने आपको बताया उन सारे पोस्ट के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो बैचलर्स डिग्री इनफ है, ठीक है। अगर आपने बैचलर्स डिग्री करा है, ग्रेजुएशन कर रखा है तो बाकी सारे पोस्ट के लिए भी आप भर सकते हो। बैचलर्स डिग्री की इक्विवेलेंट भी कर रखा है तो आप ऑल पोस्ट के लिए यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो SSC CGL में। अब आते हैं Age Limit पे, ठीक है। Age Limit भी यहाँ पर पोस्ट वाइज दी गई है, जैसे कि आप देख सकते हो असिस्टेंट इंस्पेक्टर के लिए जो यहाँ पर असिस्टेंट एंड इंस्पेक्टर के लिए जो यहाँ पर Age Limit है वो 18 से 30 साल है। मिनिमम आपका 18 होना चाहिए, मैक्सिमम 30 साल होना चाहिए, ठीक है। बाकी आप देख सकते हो assistant section officer, assistant auditor, sub inspector, junior accountant के लिए जो यहाँ पर टैक्स असिस्टेंट के लिए जो यहाँ पर Age Limit रखी है वो 18 से 30 साल रखी गई है, ठीक है। जो आपका असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर हो गया या यूडीसी की जो पोस्ट होती है उसके लिए भी जो यहाँ पर Age Limit है वो 18 से 30 साल रखी गई है, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं सब इंस्पेक्टर और असिस्टेंट इन्फोर्समेंट ऑफिसर की Age Limit के बारे में। तो अप टू 30 ईयर्स यहाँ पर रखा गया है इसका Age Limit, और अप टू 32 ईयर्स यहाँ पर जूनियर स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर का यहाँ पर रखा गया। और फिर आपका आता है assistant audit officer, assistant accountant officer, inspector of central excise and assistant enforcement officer, assistant section officer, inspector of income tax. इनकी जो Age Limit है वो यहाँ पर क्या दी गई है, not exceed 30 years, ठीक है, यानी कि 30 साल से इनकी एज ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, ठीक है। बाकी हम देखें तो यहाँ पर जो आपकी Age Limit रखे गए हैं वो देख सकते हो, डिपार्टमेंट वाइज भी यहाँ पर दिया गया, जैसे कि इंटेलिजेंस ब्यूरो में not 30 year exceed लिखा गया है, ठीक है। तो डिपार्टमेंट वाइज भी आप यहाँ पर Age Limit सबकी देख सकते हो। रिलैक्सेशन की बात करें, 5 ईयर रिलैक्सेशन SC ST को मिलता है, 3 ईयर रिलैक्सेशन OBC को यहाँ पर मिल जाता है Age Limit में, अपर Age Limit ये रिलैक्सेशन है। बाकी हैंडीकैप वगैरह का आप देख सकते हो 10 ईयर जनरल में और OBC में 13 ईयर 15 ईयर SC ST में मिल जाता है। तो गाइस ये तो बात हो गई यहाँ पर जो CGL का आपका Age Limit है, क्वालिफिकेशन, उसके बारे में। अब इसके Selection Process के बारे में जाना इंपॉर्टेंट। 3 यहाँ पर पार्ट है, टीयर 1, टीयर 2 tier 3 and tier 4 भी यहाँ पर होता है। कुछ यहाँ पर पोस्ट के लिए टीयर 4 भी कराया जाता है, ठीक है। तो ये चार पार्ट में आपका जो Selection Process है वो यहाँ पर डिवाइड करा गया है। अगर हम बात करें टीयर 1 की एग्जाम पैटर्न के बारे में, चार सेक्शन रहेंगे और चारों सेक्शन से आपका 25-25 नंबर का क्वेश्चन रहेगा। टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 200 नंबर का ये टोटल 100 क्वेश्चन रहेगा और 50-50 मार्क्स का हर एक सेक्शन आपका रहना है। 60 सेकेंड में आपको यहाँ पर सॉल्व करना है, ठीक है। 60 सेकेंड में यानी कि हर एक क्वेश्चन पर आपको 1 मिनट से कम टाइम देना है, तब जाकर आपका यहाँ पर 100 क्वेश्चन हो पाएगा। जो इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस का पार्ट रहता है वो तो आप इजीली सॉल्व कर पाओगे, लेकिन जो आपका रीजनिंग एंड मैथ का पार्ट रहता है इसके लिए आपको बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत है, ठीक है। तो ये जो ऐसे पार्ट है जिस पर आपको यहाँ पर एक्यूरेसी के साथ साथ स्पीड भी इसमें रखना पड़ेगा। अगर हम टॉपिक वाइज के सिलेबस की बात करें तो क्वांट का सिलेबस आप देख सकते हो क्या क्या इसमें रहेगा। Profit and loss, discount, partnership, relation between number, mixture and alligation, time and distance, time and work, percentage, ratio, proportion, square roots, सब कुछ यहाँ पर है। एवरेज से भी क्वेश्चन रहता है, अलजेब्रा से भी क्वेश्चन रहता है, ठीक है। ग्राफ ऑफ लीनियर इक्वेशन से भी क्वेश्चन रहता है, ट्रायंगल से भी यहाँ पर क्वेश्चन रहता है। तो ये सारे टॉपिक आपके क्वांट के हैं जिसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और आगे की तैयारी अपनी अभी से ही शुरू कर सकते हो। एंड ऑल्सो आप Smartiee zone ऐप पर जो क्रैश कोर्स अवेलेबल है उससे भी तैयारी कर सकते हो, जिसमें आपको कंप्लीट CGL का कोर्स कराया जाएगा। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक आपको मिल जाएगा। आगे हम चले तो जो आपका रीजनिंग का पार्ट है उसमें भी आप टॉपिक वाइज सिलेबस देख सकते हो, जो कि आपका सिमिलरिटीज से क्वेश्चन रहता है, एनालॉजी से क्वेश्चन रहते हैं यहाँ पर, और जो आपका डिसीजन मेकिंग है वो भी यहाँ पर रहेगा, ठीक है। तो सारे टॉपिक्स आप देख सकते हो यहाँ पर। जो आपका क्लासिफिकेशन है, फिगर क्लासिफिकेशन है, सब कुछ यहाँ पर पूछा जाने वाला है। तो सभी की स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो ताकि आपको आगे यहाँ पर प्रिपरेशन करने में कोई दिक्कत ना हो। कोडिंग डिकोडिंग से भी यहाँ पर, वेन डायग्राम से भी यहाँ पर क्वेश्चंस रहने वाले हैं। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश का सेक्शन आपका आ चुका है, जिसमें कि आप देख सकते हो यहाँ पर one word substitution, sentence correction, error spotting, filling the blanks, spelling correction, reading comprehension, सारे क्वेश्चंस यहाँ पर, क्लोज टेस्ट, इन सारे से यहाँ पर क्वेश्चन रहने वाला है, ठीक है। सेंटेंस इंप्रूवमेंट से भी आपका क्वेश्चन रहने वाला है। तो ये सारा आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। जनरल अवेयरनेस का पार्ट है जिसमें कि हिस्ट्री, कल्चर, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक और साइंस, ठीक है, ये सारे आपके यहाँ पर रहेंगे। करंट अफेयर से क्वेश्चन रहेंगे जिसमें कि आपका बुक्स एंड अथॉर हो गया, फिर आपका स्पोर्ट्स हो गया, इससे भी क्वेश्चन रहता है, इंपॉर्टेंट डे से भी क्वेश्चन रहता है, ठीक है। तो ये आपका जीके जीएस का कंप्लीट पार्ट है टॉपिक वाइज। अब जो कैंडिडेट टीयर 1 को क्लियर करेंगे उनको टीयर 2 में भेजा जाएगा, ठीक है। अब टीयर 2 की सिलेबस आप देख सकते हो, जो कि यहाँ पर हर एक सेक्शन आपका 200 नंबर का होने वाला है, ठीक है। इसमें भी 4 सेक्शन है, 4 आपका क्वांट का है, फिर आपका इंग्लिश का है, ठीक है, फिर आपका स्टैटिस्टिक का है और फिर आपका यहाँ पर जनरल स्टडी का भी है। अब यहाँ पर हम देखें टोटल हर एक सेक्शन से 100-100 क्वेश्चन रहेंगे और सारे सेक्शन आपके 200 नंबर के रहेंगे। अब इसमें आप देख सकते हो इसमें लगभग यहाँ पर हर एक सेक्शन के लिए 2 घंटा टाइम दिया गया है ओवरऑल एग्जाम की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हो कितने यहाँ पर 8 घंटा का टोटल आपका एग्जाम होगा, ठीक है। तो ये आपका मेन एग्जामिनेशन यानी कि टीयर 2 की सिलेबस है। टॉपिक वाइज भी सिलेबस मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले रखा है, आप देख सकते हो। टॉपिक्स को आप यहाँ पर देख सकते हो, प्रॉफिट एंड लॉस की क्वेश्चन रहने वाला है, यहाँ पर लेवल बढ़ जाता है, ठीक है, क्वेश्चन का। तो बाकी सारे आप टॉपिक तो देख रहे हो, सेम टॉपिक है आपका, कुछ टॉपिक यहाँ पर चेंज करा गया है। तो इसका स्क्रीनशॉट आप ले लेना, फ्रिक्वेंसी से भी क्वेश्चन रहेगा, जिससे कि आपको यहाँ पर प्रिपरेशन करने में आगे कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। आगे हम चलें तो इंग्लिश का भी पार्ट है आपका यहाँ पर देख सकते हो, जिसमें कि आपका स्पॉट the error है, ठीक है। ये सारे यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पैसिव वॉइस हो गया, वर्ब से क्वेश्चन रहेंगे आपके, ठीक है। तो सारे की आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लेना ताकि आप आगे की जो प्रिपरेशन है वो अच्छे से कर पाएँ। तो गाइस फिर आता है आपका पेपर 3 जो कि स्टैटिस्टिक है, जो कि सिलेबस आप देख सकते हो आपके सामने है। टॉपिक वाइज आप स्क्रीनशॉट ले लो। प्रोबेबिलिटी थ्योरी यहाँ पर रहता है, ठीक है, सिंपल थ्योरी भी यहाँ पर रहता है। तो पूरा आप इसका टॉपिक वाइज स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको आगे यहाँ पर टॉपिक में कन्फ्यूजन नहीं कि कौन कौन से टॉपिक यहाँ पर पूछे जाएंगे, ठीक है। स्टैटिस्टिकल आपका इंटरफेस भी रहता है, तो ये सारे टॉपिक आप यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले सकते हो। टाइम सीरीज एनालिसिस भी रहेगा, इंडेक्स नंबर भी यहाँ पर पूछा जाएगा। चौथा पार्ट क्या है, जनरल स्टडी, ठीक है, फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स। तो इसका भी टॉपिक वाइज मैंने यहाँ पर सिलेबस आपके सामने रख दिया है, आप इसका स्क्रीनशॉट लो ताकि आप आगे यहाँ पर अच्छे से इसकी तैयारी कर पाओ, ठीक है। तो ये इसका टॉपिक वाइज सिलेबस है। टीयर 3 क्या आता है, टीयर 3 आपका होता है डिस्क्रिप्टिव पेपर। अब जो ये टीयर 3 हुआ, ये टीयर 3 यहाँ पर 2 पोस्ट के लिए होता है, ठीक है, कंपाइलर के लिए होता है और आपका जो इन्वेस्टिगेटर ग्रेड 2 की जो पोस्ट होती है इसके लिए होता है। इसमें क्या होता है, इसमें आपकी राइटिंग स्किल जो है वो टेस्ट किया जाता है, जिसमें कि एस्से, लेटर, एप्लीकेशन वगैरह आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा। टोटल 100 नंबर का क्वेश्चन आपका यहाँ पर रहता है और 1 घंटा 60 सेकंड आपको यहाँ पर, सॉरी 60 मिनट आपको यहाँ पर टाइम दिया जाएगा। 1 घंटा मान के चलो आपको यहाँ पर टाइम मिलेगा, 1 आवर्स और 60 मिनट्स लिखा हुआ है, ठीक है, यानी कि 1 घंटा आपको यहाँ पर टाइम दिया जाएगा। और लगभग हम देखें यहाँ पर जो PWBD candidate है उनको 80 मिनट यहाँ पर टाइम मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इससे लिखने के पूछा जाएगा और ये जो आपका एग्ज़ाम होगा वो ऑफलाइन होगा और पेन और पेपर यहाँ पर मोड रहेगा इसका एग्जामिनेशन का। जो आपका होता है वो होता है टीयर 4, जो कि स्केल टेस्ट होता है, जिसमें कि डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट किया जाता है, DST and CPT होता है, ठीक है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, ये दो यहाँ पर होता है। और जो आपका DST होता है जिसमें कि आपका यहाँ पर टाइपिंग स्पीड चेक किया जाएगा, 200 वर्ड इन 15 मिनट्स आपका टाइपिंग स्पीड होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि कुछ स्पेसिफिक पोस्ट के लिए ही आपका ये जो CPT है या जो आपका DEST वो कराया जाता है। अगर हम देखें तो टीयर 4 जो होता है वो जो TA and CSS and आपका MEA और इंस्पेक्टर, ये 4 पोस्ट के लिए जो भी यहाँ पे अप्लाई करते हैं सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट का यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर टीयर 4 कंडक्ट कराया जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर कुछ ऐसे पोस्ट है जिसके लिए टीयर 4 होता है, बाकी किसी पोस्ट के लिए यहाँ पर टीयर 4 कंडक्ट नहीं कराया जाता। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है आप सभी कैंडिडेट के लिए जो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है कि सर क्या हमें यहाँ पर निगेटिव मार्किंग देखने को मिलेगा, तो बिल्कुल देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर, ठीक है। जो पेनल्टी है टीयर 1 का वो 0.5 है, यानी कि 2 क्वेश्चन पे एक आपका नंबर माइनस हो जाएगा, 0.5 आपका रखा गया है। और जो टीयर 2 का यहाँ पर पेनल्टी है वो 0.25 है, ठीक है। आप देख सकते हो 0.25 आपका टीयर 2 का है जो कि पेपर 1 में रहेगा। एंड बाकी जो पेपर 2 के लिए ये 0.25, बाकी जो आपका पेपर 1 एंड 3 एंड 4 रहेगा जो आपका टीयर 2 में होता है उसके लिए जो पेनल्टी है वो 0.50 रखा गया है, ठीक है। तो ये पेनल्टी यहाँ पर रखी गई है। और बाकी आप देख सकते हो जो इम्पोर्टेंट चीज़ था वो मैंने आपको समझा दिया है, सिलेबस में क्या क्या पूछा जाएगा, कौन से पोस्ट के लिए क्या यहाँ पर टीयर होने वाला है, सब कुछ मैंने आपको डिटेल में बता दिया। अगर हम Salary की बात करें तो देखो यहाँ पर जो पे लेवल होता है वो लेवल 8 के तहत यहाँ पर जो ग्रुप बी में आती है पोस्ट उसको Salary मिलता है जो कि 47,600 से लेकर 1,51,100 के बीच होती है, ठीक है। जिसमें क्या आपका असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर हो गया, Indian audit and accounts department में जो होता है उसके लिए यहाँ पर ये Salary रहती है। फिर असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर का भी यही Salary रहता है आपका, ठीक है। आगे हम चले तो आगे जो यहाँ पर लेवल 7 के तहत Salary मिलती है, इसमें ग्रुप बी की पोस्ट आती है, वो आपका है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर जो कि सेंट्रल सेक्रेटरीट सर्विस डिपार्टमेंट में आती है। इसकी Salary जो होती है वो 44,900 से लेकर 1,42,400 के बीच होती है, ठीक है। जिसमें कि आपका जो पोस्ट है वो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का है इंटेलिजेंस ब्यूरो में। फिर आपका असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का जो पोस्ट है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में, उसकी भी Salary यहाँ पर सेम होती है। तो सभी की डिपार्टमेंट वाइज यहाँ पर Salary मेंशन है। आप एग्जामिनर की भी Salary यहाँ पर आपकी लेवल 7 की ही होती है, ठीक है। और जो इंस्पेक्टर होते हैं आपके एग्जामिनर में, वो भी उनके भी Salary यहाँ पर सेम होती है। जो असिस्टेंट होती है उनकी भी Salary यहाँ पर क्या होती है, सेम होती है, ठीक है। आगे हम चले तो जो लेवल 6 के तहत Salary मिलती है, जो लेवल 6 के अंदर पोस्ट आते हैं उसके यहाँ पर 35,000 से लेकर 1,12,400 के बीच Salary होती है। और इसकी Salary आप यहाँ पर देख सकते हो, जो यहाँ पर पोस्ट है वो लेवल 6 के तहत इसकी Salary मिलती है। डिपार्टमेंट वाइज आपका यहाँ पर वेरी करता है। जैसे कि आप देख सकते हो मिनिस्टीरियस यहाँ पर डिपार्टमेंट है तो उसकी जो असिस्टेंट की Salary है वो 35,000 से लेकर 1,20,000 के बीच में रहती है। फिर जो आपका लेवल 5 का पोस्ट है उसकी जो Salary होती है 29,000 से लेकर 92,000 के बीच होती है, ठीक है। लेवल 5 में आप देख सकते हो कौन कौन से पोस्ट और डिपार्टमेंट आते हैं। फिर फाइनली आपका लेवल 4 आता है जिसमें कि Salary 25,000 से लेकर 81,000 के बीच में रहती है। टैक्स असिस्टेंट का भी पोस्ट इसी में आता है जिसमें कि CBDT की जो डिपार्टमेंट होते हैं उसमें रहता है, ठीक है। तो ये आपकी यहाँ पर सारे लेवल की Salary मैंने आपको बता दी कि CGL की कौन कौन से लेवल की Salary यहाँ पर क्या क्या रहती है। सो गाइस, ये जो वीडियो मैंने बनाया है इसमें सारी जानकारी है नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग जो आपको जानना चाहिए एज अ कैंडिडेट। अगर आप फ्रेशर हो तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उन कैंडिडेट को भी शेयर करना जो अभी अभी यहाँ पर CGL की तैयारी करना शुरू कर दिए हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। जो समझ में नहीं आया कमेंट सेक्शन में जरूर से लिखना है, वहाँ पर आपके क्वेश्चन का रिप्लाई मैं करूँगा, ठीक है। तो ये आज की वीडियो, मिलते हैं गाइस अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.